हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ प्रदेश सरकार द्वारा आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 का डाटा जारी कर दिया गया है। इससे जुड़े सारे इंपॉर्टेंट तथ्यों को जानते हैं। प्रदेश सरकार द्वारा 2 मार्च 2020 को यह डाटा जारी किया गया है। मुख्य बजट से एक दिन पहले प्रदेश के वित्त मंत्री सॉरी वित्त विभाग द्वारा यह डाटा जारी किया गया है और इससे जुड़े सभी इंपॉर्टेंट तथ्यों को जानते हैं। हम इस इस टॉपिक के तीसरे भाग का अध्ययन करेंगे जिसमें राज्य आय के बारे में जानकारी दी गई है। जीडीपी वृद्धि दर कितना है, किस क्षेत्र का कितना योगदान रहा है, इस टॉपिक को अध्ययन करेंगे। आपको सारे टॉपिकों का विस्तार से अध्ययन डिस्क्रिप्शन बॉक्स से में लिंक मिल जाएगा, वहां से कर सकते हैं। यहाँ आप देख पाएंगे ये है तीसरा टॉपिक जिसमें राज्य के आय के बारे में जानकारी दी गई है, कहाँ कहाँ से किस तरह से आय हो, आय होता है और किस तरह से उसमें जो योगदान होते हैं वो कितना कितना रखा गया है। आप यहाँ देख पाएंगे। तो जो मुख्य बातें हैं उनको सबसे पहले जानते हैं क्योंकि ये पूरे इस टॉपिक का एक सार भाग होता है। इसमें बताया गया है, यहाँ आप देखेंगे तो 2019-20 में प्रचलित भाव पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी वृद्धि दर छत्तीसगढ़ का कितना अनुमानित है, तो पिछले वर्ष की तुलना में आठ दशमलव दो छः प्रतिशत अधिक अनुमानित है और यही एग्जाम की दृष्टि से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ये तो प्रचलित भाव पर है। आप यहाँ देखेंगे तो 2019-20 के स्थिर भाव अर्थात 2011-12 के आधार पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद अनुमानित है पाँच दशमलव तीन दो प्रतिशत और यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। जीडीपी वृद्धि दर प्रचलित मूल्य पर आठ दशमलव दो तीन आठ दशमलव दो तीन प्रतिशत अनुमानित है और स्थिर भाव पर पाँच दशमलव तीन दो प्रतिशत अनुमानित है। इसको आप जरूर याद रखें। यहाँ राज्यवार जीडीपी वृद्धि दर भी जानकारी दी गई है। इसमें कृषि क्षेत्र में तीन दशमलव तीन एक, उद्योग में चार दशमलव नौ चार, सेवा में छः दशमलव छः दो प्रतिशत अनुमानित है स्थिर भाव पर। और अखिल भारत में भी कितना अनुमानित है इसको यहाँ जानकारी दी गई है, जैसे जीडीपी वृद्धि दर पाँच प्रतिशत, कृषि क्षेत्र दो दशमलव आठ, उद्योग क्षेत्र दो दशमलव पाँच और सेवा क्षेत्र छः दशमलव नौ दिया गया है।
पिछले पाँच वर्षों की भांति उद्योग क्षेत्र का योगदान जीडीपी वृद्धि दर में स्थिर भाव पर सर्वाधिक छियालीस दशमलव एक नौ प्रतिशत अनुमानित है दो हज़ार उन्नीस बीस में। इसमें आगे जानकारी दी गई है कि जो दो हज़ार उन्नीस बीस का आर्थिक सर्वेक्षण जारी किया गया है उसमें पिछले वर्ष की तुलना में कौन से क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि हुई है। आपको यहाँ देखेंगे स्थिर भाव पर सर्वाधिक वृद्धि किसमें हुई है तो पशुपालन में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है सोलह दशमलव चार पाँच प्रतिशत की, जबकि न्यूनतम वृद्धि किसमें हुई है तो न्यूनतम वृद्धि वानिकी क्षेत्र में हुई है और वृद्धि का प्रतिशत है जीरो दशमलव सात नौ प्रतिशत। हम सारे टॉपिकों का विस्तार से भी अध्ययन करेंगे। यहाँ बताया गया है छत्तीसगढ़ का प्रति व्यक्ति आय कितना निर्धारित किया गया है दो हज़ार उन्नीस बीस के अग्रिम अनुमान में तो अंठानवे हज़ार दो सौ इक्यासी रुपया अनुमानित किया गया है, जबकि अखिल भारत में यह अनुमान एक लाख पैंतीस हज़ार पचास रुपया रखा गया है। इसके बाद हम सिलसिलेवार से विस्तार से यहाँ चर्चा करते जाते हैं। जैसे यहाँ हम सबसे पहले देखेंगे सकल राज्य घरेलू उत्पाद के अग्रिम अनुमान 2019-20 में स्थिर भाव पर क्या रखा गया है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि स्थिर भाव पर छत्तीसगढ़ का जीडीपी वृद्धि दर कितना है तो पाँच दशमलव तीन दो प्रतिशत रखा गया है। ध्यान देंगे आप, पाँच दशमलव तीन दो प्रतिशत। इसमें किस क्षेत्र का कितना योगदान रहा रहा है वो यहाँ जानते हैं। आप ऊपर देख पाएंगे तो यहाँ लिखा है जीडीपी वृद्धि दर स्थिर भाव पर 2011-12 के आधार पर क्षेत्रवार वृद्धि प्रतिशत दर, प्रतिशत दर है ये है, और यहाँ जो नीचे है ये है स्थिर भाव पर हिस्सा या योगदान, योगदान कितना रहा है यहाँ दिया गया है, और वृद्धि दर कितना रहा गया है यहाँ दिया गया है स्थिर भाव पर। आपको दोनों में से एक जो लास्ट वाला दिया गया है ये वाला कॉलम, इसको बस याद रखने हैं क्योंकि कोई भी एग्जाम के लिए यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ बताया गया है जीडीपी वृद्धि दर कितना अनुमानित है स्थिर भाव पर, तो स्थिर भाव पर अनुमानित है पाँच दशमलव तीन दो प्रतिशत। और हिस्सा यहाँ हम देखेंगे इसमें जो वृद्धि दर है उसमें कृषि क्षेत्र में कितना है तो तीन दशमलव तीन एक, उद्योग का कितना है तो चार दशमलव नौ चार, और सेवा का कितना है तो छः दशमलव छः दो, और कुल अनुमान कितना है तो पाँच दशमलव तीन दो है। और योगदान कितना है, कौन से क्षेत्र का कितना योगदान है तो कृषि, वानिकी और मछली का कितना है तो सोलह दशमलव आठ एक प्रतिशत, उद्योग का कितना है तो छियालीस दशमलव नौ एक प्रतिशत, और सेवा का कितना है तो सैंतालीस सॉरी सैंतीस प्रतिशत। इसमें सर्वाधिक किसका है तो उद्योग का है, दूसरा सर्वाधिक सेवा का, तीसरा सर्वाधिक है कृषि का। उसी तरह वृद्धि दर में सर्वाधिक किसका अनुमान है तो सेवा का है, दूसरे में कौन सा है तो उद्योग की लास्ट में कृषि है। इस तरह से आप इसे क्रम से भी जमा सकते हैं।
इसके बाद हम देखते हैं प्रचलित भाव पर। प्रचलित भाव पर छत्तीसगढ़ का जीडीपी वृद्धि दर कितना अनुमानित है तो आठ दशमलव दो छः अनुमानित है। और इसमें यहाँ आप देखेंगे तो वृद्धि दर कितना रहा है प्रचलित भाव पर तो प्राथमिक क्षेत्र का रहा है बारह प्रतिशत। आपको थोड़े से जूम करके स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कितना रखा गया है। आप यहाँ देखेंगे तो जीडीपी वृद्धि दर बारह दशमलव एक शून्य रखा गया है वृद्धि दर प्रचलित दर पर। उसी तरह उद्योग का रखा गया है पाँच दशमलव पाँच एक और सेवा का सेवा क्षेत्र का रखा गया है नौ दशमलव तीन पाँच प्रतिशत और ओवरऑल कितना है तो आठ दशमलव दो छः प्रतिशत रखा गया है। ये तो है वृद्धि दर और हिस्सा कितना है तो आप यहाँ हिस्सा भी देखेंगे। आपको इस टॉपिक का विस्तार से पीडीएफ भी मिल जाएगा, नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से आप इसका और जो एग्जाम के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं उनका अध्ययन कर सकते हैं। यहाँ प्रचलित भाव पर हिस्सा आप देख सकते हैं। जो लास्ट वाला टॉपिक है ये कितना है आप इसमें देखेंगे तो प्रचलित भाव पर बाईस दशमलव जीरो सात अनुमानित है, जबकि ये स्थिर भाव पर कितना था तो स्थिर भाव पर था सोलह दशमलव आठ एक प्रतिशत। इसी तरह दूसरा है उद्योग। उद्योग में कितना है यहाँ तो इकतालीस दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है, जबकि ये स्थिर भाव पर कितना था तो छियालीस दशमलव एक नौ प्रतिशत है। आपको दोनों को याद रखना है, जो भी एग्जाम में पूछे आप सही आंसर लगाएंगे। और सेवा क्षेत्र का कितना रखा गया है तो छत्तीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत, जबकि ये कितना था स्थिर भाव पर तो सैंतीस प्रतिशत था। इस तरह से ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है छत्तीसगढ़ के राज्य आय में। इसके बाद जो यहाँ दिया गया है आपको ये सारे टॉपिक को नहीं पढ़ना है। इसके बाद जो किस क्षेत्र में कितना योगदान रखा गया है वो वाला टॉपिक को पढ़ना है। आपको मैं इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक को ही बता रहा हूँ जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। अगला होता है प्रति व्यक्ति आय का टॉपिक। प्रति व्यक्ति आय 2019-20 में कितना रखा गया है यहाँ आप देखेंगे तो अंठानवे हज़ार दो सौ इक्यासी रुपया। और जो वृद्धि हुआ है पहले कितना था तो बयानवे हज़ार चार सौ तेरह रुपया था, अब कितना हो गया अंठानवे हज़ार दो सौ इक्यासी रुपया। तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई तो इस इसका भी आंसर है छः दशमलव तीन पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है प्रति व्यक्ति आय में। आप इसका डाटा टेबल में भी देख सकते हैं और यहाँ जो ग्राफ बनाया गया है इसमें भी आप देख सकते हैं 2014-15 में कितना था, 2019-20 में कितना है, किस सन में कितना है, आप इस टेबल के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। यदि जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करेंगे। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी करेंगे।
इसके बाद आप यहाँ देख पाएंगे सभी क्षेत्र का विस्तार से, जैसे यहाँ प्राथमिक क्षेत्र हमने देखा था तीन दशमलव तीन एक प्रतिशत, उद्योग का देखा था चार दशमलव नौ चार प्रतिशत, उसी तरह सेवा क्षेत्र का हमने देखा था छः दशमलव छः दो प्रतिशत वृद्धि दर देखा था। तो आप देख सकेंगे कि किस टॉपिक का कितना ज़्यादा योगदान रहा है, लेकिन जो ये तीनों मैंने हाईलाइट किया ये जस्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए आप इसको ज़रूर याद रखें। आप यहाँ प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक क्षेत्र का स्थिर भाव पर वितरण भी हिस्सा को देख सकते हैं। जैसे हमने हमने देखा था सोलह दशमलव आठ एक प्रतिशत, उसी तरह अगला देखा था छियालीस दशमलव एक नौ प्रतिशत और उद्योग सेवा क्षेत्र का सैंतीस प्रतिशत देखा था आपको। आप यहाँ देख पाएंगे किस क्षेत्र का कितना ज़्यादा योगदान रहा है, यहाँ विस्तार से देख पाएंगे। आप इसका पीडीएफ नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से जान सकते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जितने भी तथ्य बनते हैं उन सारे तथ्यों को हमने देखा है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें।